छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित 10 प्रश्नों पर रोज हम डिस्कशन करते हैं, जो कि cgpsc और cg vyapam के परीक्षाओं के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है। सीधे हम लोग क्वेश्चन पर चलते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, मुकुटधर पांडेय जी की प्रथम प्रकाशित काव्य संग्रह है। तो मुकुटधर पांडेय इनकी जो पहली प्रकाशित काव्य संग्रह वो है पूजा के फूल। ये जो है इनकी पहली प्रकाशित, अ, काव्य संग्रह है, कविता संग्रह है, ध्यान रखेंगे इस चीज को। अ, बाकी, अ, भी इन, इनकी ही रचनाएं हैं, बाकी भी। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन दिया है, वर्ष 2021 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित राधेश्याम बारले का संबंध किस क्षेत्र से है? तो राधेश्याम बारले जी को अभी 2021 में पद्मश्री सम्मान से सम्मानित किया गया है। तो ये जो है पंथी नृत्य से संबंधित है, पंथी नर्तक हैं राधेश्याम बारले जी। आगे बढ़े, अ, निम्न में से कौन जनजातीय चित्रकार नहीं है? जनजातीय चित्रकार तो देखिएगा बेलगुर मंडावी ये जनजातीय चित्रकार है, जनगण सिंह श्याम भी है, नर्मदा सोनसाय भी है, अजय मंडावी इनका संबंध धातु शिल्प कला से है। तो ये जो है जनजातीय चित्रकार नहीं है। अजय मंडावी कांकेर जिले से आते हैं, बाकी सब चित्रकार है जनजातीय चित्रकार। अगला क्वेश्चन दिया है, बस्तर दशहरा का अंतिम रस्म कौन सा है? तो बस्तर दशहरा का आखिरी रस्म 75 दिन तक चलता है ना बस्तर दशहरा। तो पहला रस्म होता है पाटा जात्रा और आखिरी रस्म होता है ओहाड़ी। ये जो है सबसे आखिर में मनाया जाता है ओहाड़ी। इस दिन जो है ना, अ, जितने भी देवी देवता है, जिनमें से, अ, दंतेवाड़ा से आई हुई देवी उसको भी जो है विदा किया जाता है, तो उसी को ओहाड़ी कहा जाता है। तो ये सबसे आखिर में होता है। पहला होता है पाटा जात्रा, आखिर में ओहाड़ी। टोटल 75 दिन ये पर्व मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन दिया है, बिंबाजी भोसले, अ, के आगमन से भयभीत होकर किस जमींदारी के जमींदार ने पत्नी सहित जल समाधि ले ली? बिंबाजी भोसले जिनका शासन हमारे छत्तीसगढ़ में 1757 से लेकर के 1787 तक था। तो, अ, इनके समय में कुछ जगहों पर विद्रोह हुआ था जिसका इन्होंने, अ, दमन किया था। तो, अ, बिंबाजी भोसले जो है, अ, एक जमींदारी पर मतलब एक तरह से आक्रमण ही किया कह सकते हैं। तो वहां के जमींदार ने भयभीत होकर अपनी पत्नी के साथ पानी में डूबकर अपनी जान दे दी। तो कहाँ के जमींदार थे भाई ये? धमधा के जमींदार थे जिन्होंने सुसाइड कर लिया था अपने वाइफ के साथ। अगला क्वेश्चन है, असहयोग आंदोलन के समय किसने धमतरी में खादी प्रचार केंद्र की स्थापना की? तो धमतरी में खादी प्रचार केंद्र की स्थापना करने वाले व्यक्ति हैं बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव। इन्होंने जो है धमतरी में खादी प्रचार केंद्र शुरू किया था। गांधी जी का कहना था ना, खादी का प्रचार करो, खादी पहनो, खादी धारण करो। तो खादी प्रचार केंद्र विभिन्न नेताओं द्वारा शुरू किया जाता था, स्थान स्थान पर लगाए जाते थे। तो धमतरी में बाबू छोटेलाल श्रीवास्तव। अगला क्वेश्चन है, काष्ठ निर्मित अलंकृत तंबाकू पात्र का प्रचलन किस जनजाति में है? तो देखिएगा एक जनजाति है जिसमें लकड़ी से बने तंबाकू पात्र का प्रचलन है और ये जो तंबाकू का पात्र है ये अलंकृत होता है, काफी सजा हुआ होता है, अ, मतलब इसमें कई प्रकार के चित्रकारी, खुदाई करके काफी कुछ बनाया गया होता है। ये सिर्फ तंबाकू रखने के लिए यूज होता है तंबाकू पात्र। तो ये मुरिया जनजाति में इसका प्रचलन देखने को मिलता है। अगला क्वेश्चन दिया है, कवि ईशान किसका दरबारी था? तो कवि ईशान जो है किसका दरबारी कवि था ये आपको बताना है। तो देखिएगा ये महाशिवगुप्त बालार्जुन का दरबारी कवि था। यहाँ पर ना इस क्वेश्चन पर मैंने पीछे किसी वीडियो में शायद ये वाला क्वेश्चन पूछा था, मतलब इससे मिलता जुलता। तो कुछ बच्चों का कहना है कि इंद्रबल का जो बेटा है उसका नाम भी है ईशान देव, जिसने खरौद में लक्ष्मणेश्वर मंदिर, जिसको लखनेश्वर मंदिर कहा जाता है, का निर्माण करवाया था। तो काफी सारे बच्चे जो है कवि ईशान और ईशान देव को एक मान रहे हैं, तो ये दोनों अलग-अलग हैं। जो ईशान देव है वो इंद्रबल का बेटा है जिसने खरौद में लक्ष्मणेश्वर मंदिर का निर्माण करवाया और वहां पर उसके बारे में जानकारी भी मिलता है खरौद में। वही कवि ईशान ये जो है महाशिवगुप्त बालार्जुन का दरबारी कवि था, जिसके बारे में सिरपुर के लक्ष्मण मंदिर से जानकारी मिलती है। तो सिरपुर में लक्ष्मण मंदिर, खरौद में लक्ष्मणेश्वर मंदिर। बढ़ते हैं आगे, अगला क्वेश्चन दिया है, बीजापुर जिले में किस समूह की चट्टानें पाई जाती है? ये क्वेश्चन ना आ, पूछा गया है हाल फिलहाल में। तो यह धारवाड़ शैल समूह प्राप्त होता है, धारवाड़ शैल समूह। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से क्या बीजापुर जिले में नहीं है? तो बीजापुर जिले में क्या नहीं है ये आपको बताना है। इंद्रावती राष्ट्रीय उद्यान बीजापुर जिले में है, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान ये बस्तर जिले में है, ध्यान रखना कहां पर है ये, बस्तर जिले में कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान। भैरमगढ़ अभ्यारण्य ये भी बीजापुर जिले में है, पामेड़ अभ्यारण्य भी बीजापुर जिले में है। तो बीजापुर जिले में दो अभ्यारण्य और एक राष्ट्रीय उद्यान स्थित है, इस चीज को भी ध्यान में रखेंगे आप लोग। तो इसी के साथ आज का ये वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपसे कितने क्वेश्चन सॉल्व हुए, किसी भी क्वेश्चन में कोई भी डाउट हो तो जरूर बताइएगा। वीडियो को जितना हो सके उतना आप शेयर करिएगा, लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। वीडियो को आखिर तक देखने का, देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।